Hello friends, welcome back to our channel Balraj Trading Tech. So guys, आज की इस वीडियो में हम Nifty bank, Nifty 50 and sensex का एनालिसिस करने वाले हैं कल के लिए। सो, कल sensex का एक्सपायरी रहने वाला है। लगभग sensex और Nifty का अगर हम चार्ट देखते हैं ना तो दोनों चार्ट लगभग सेम बनते हैं, ठीक है। अभी हम लोगों को एक चीज़ कॉमन कॉमन नज़र आ रही है कि कल का कैंडल ग्रीन बना और आज का कैंडल रेड बना, फिर वो Nifty में हो या वो sensex में हो, ठीक है। कल का कैंडल ग्रीन बना था एंड उसने जो सपोर्ट लगाया है, ठीक है, कल की जो कैंडल है उसने सपोर्ट लगाया 81,824 का। ये वाली लेवल एक सपोर्ट लेवल है। अभी ये हाई के पास में प्राइस फिर से साइडवेज हो गया। देखो दो दो प्रोबेबिलिटी मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, अगर मार्केट टॉप पे है तो या तो मार्केट वहाँ से कंसोलिडेट करके ब्रेकडाउन कर ब्रेकआउट करेगा या फिर वो वन वे सेलिंग कर देगा, ठीक है। इस तरह से इसका प्रोबेबिलिटी रहता है। अभी अगर हम देखते हैं तो ये एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। प्राइस फिलहाल क्या कर रही है, एक रेंज के अंदर प्राइस कंसोलिडेट कर रही है। इसको 82,748 का लेवल रहेगा, इसके ऊपर इसको ब्रेकआउट करना चाहिए। अभी ये ब्रेकआउट कब करेगा ये तो हम लोग नहीं पता, हम लोगों को तो नहीं पता कि ये ब्रेकआउट कब करेगा। हाँ, बट ब्रेकआउट की कुछ कंडीशन रहेंगी। क्या कंडीशन रहेगी, अगर इसको यहाँ से ब्रेकआउट करना है तो इसको 81,822 का जो लेवल रहेगा इसके नीचे नहीं आना पड़ेगा, ठीक है। इसी के ऊपर रहे एंड then फिर ये ब्रेकआउट करे तो फिर वेल एंड गुड रहेगा, ठीक है। Eighty two thousand seven hundred forty four के ऊपर का हम लोगों को क्लोजिंग चाहिए sensex में। अभी कल इसका एक्सपायरी है, आप आज की कैंडल को मत देखो, आज की कैंडल आपको दिख रही है रेड बनी है, ठीक है, आज की कैंडल रेड बनी है, बट सेलिंग कितनी फास्ट है आप लोग ये तो देखो। क्या सेलिंग बहुत अच्छे से बनी इसमें? नहीं, सेलिंग तो वैसी बनी नहीं जैसे सेलिंग बननी चाहिए थी, ठीक है। सो सेलिंग वैसे बन नहीं रही है ना, तो एकदम माइंड में ऐसा बियरिश बियरिश नहीं रखना है, अभी टॉप पे है तो ठीक है कि टॉप पे है तो गिर ही जाना चाहिए, ऐसा नहीं। अभी हम लोग देखें तो sensex में कितना दिन हुआ है कि मोमेंटम आया ही नहीं है। अभी हम sensex में देखेंगे तो sensex में आज के दिन पे नो मोमेंटम, कल नो मोमेंटम, दो दिन हो गया, तीन दिन नो मोमेंटम, चार दिन हो गया नो मोमेंटम, पाँच दिन हो गया नो मोमेंटम। मतलब ये मान लो कि sensex में पूरा एक वीक लास्ट मोमेंटम हुआ ही नहीं है। सो, कल sensex का एक्सपायरी है, एक्सपायरी पे sensex से उम्मीद रहेगा कि sensex मोमेंटम करे। Nifty का आज एक्सपायरी था, Nifty ने कोई भी मोमेंटम नहीं किया है। Nifty को भी दो दिन हो गए कि नहीं मोमेंटम किया है। sensex को पाँच दिन हो गए कि मोमेंटम नहीं किया है। सो आफ्टर फाइव डेज एक मोमेंटम तो हम लोग बोलते हैं कि एक मोमेंटम तो आना चाहिए। अभी वो इसका कल ही आ जाएगा तो फिर वेल एंड गुड रहेगा, ठीक है। अभी हम लोगों को दिख रहा है कि पाँच दिन से मार्केट ने कोई मोमेंटम किया नहीं है, साइडवेज गया है और वो भी सेम रेंज के सेम रेंज के अंदर में। अभी इसको 82,158 से भी अगर ये ऊपर जाने का बोलते हैं तो भी वो 744 तक जाएगा तो भी छः सौ छः सौ से 700 पॉइंट का मोमेंटम हो जाएगा, उतना भी हम लोगों को चलेगा। या फिर उसके ऊपर अगर निकलता है, इसके ऊपर ब्रेकआउट होता है तो भी बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। या फिर ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन अगर करता है तो फिर वो eighty two eighty one thousand eight hundred twenty two का नहीं चाहिए, ब्रेकडाउन हम लोगों को चाहिए 81,666 का for big momentum in down side, ठीक है। ये वाले सपोर्ट लेवल का हम लोगों को ब्रेकडाउन चाहिए अगर इसको नीचे की साइड में आना है तो। बट ये वाला जो कैंडल बना है ना, आई थिंक ये कैंडल इसको होल्ड करके रखेगा। ये जो फोर्थ सितंबर का कैंडल है नाइन फिफ्टीन का, ये कैंडल एक बुलिश कैंडल है, ये इसको होल्ड करके रखेगा डाउन साइड में, ठीक है। आज का डे थोड़ा इसका निगेटिव रहा है, सेलिंग कुछ आज आई नहीं, बट निगेटिव डे है अभी हम लोगों को इंडिकेट कर रहा, बिकॉज इसमें जो पहले मॉर्निंग में सेलिंग हुई उसके बाद रेंज बनाया और रेंज में ही इसने जाके क्लोजिंग किया, बट ऊपर की साइड में वो क्लोजिंग नहीं किया। अभी ओपनिंग मैटर करेगा कि ओपनिंग इसका होता कहाँ पे है, ठीक है। एंड चार पाँच दिन हो गए कुछ मोमेंटम किया नहीं है, तो sensex के sensex से एक्सपेक्ट करेंगे कि sensex ही कुछ मोमेंटम कल करे एंड उसके साथ में nifty भी करे। अभी nifty के लिए भी अगर हम देखते हैं ना, तो nifty के लिए भी हम लोगों को दो सपोर्ट एरिया नजर आने वाले हैं। अभी ये जो प्रीवियस हाई था ना, इसके ऊपर मैं एक एरिया ड्रॉ करती हूँ, देखना आप लोग। प्रीवियस हाई के ऊपर प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है गाइज। Nifty में ये जो प्रीवियस हाई था, स्विंग जो हाई था, स्विंग हाई के हम नीचे आए थे, स्विंग हाई से हम नीचे आए थे। अभी वो उसको हाई को निकाला तो वो स्विंग हाई बन गया। अभी जो स्विंग हाई बना है हम उसी के सपोर्ट के ऊपर है, उसी हाई के ऊपर है। सो जो पहले रेजिस्टेंस था अभी वो सपोर्ट बन गया है, ठीक है। यहाँ पे प्राइस कंसोलिडेट करेगी तो ऊपर की साइड में जाएगी, प्राइस अगर यहाँ से ब्रेक डाउन करेगी तो प्राइस नीचे आएगी। एंड यहाँ से अगर ये गिरा ना तो ये अपना जो प्रीवियस सपोर्ट एरिया था उस अगेन सपोर्ट एरिया के पास में फिर ये रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है या यहाँ से ये डाउन जा सकता है, कुछ भी यहाँ पे पॉसिबिलिटी हो सकता है। इसको नहीं तोड़ा तो ऊपर की साइड में, तोड़ दिया तो फिर हम डाउन साइड में देखेंगे कैंडल क्लोजिंग के बाद से। नहीं तो मार्केट का क्या है, आजकल ट्रैपिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ट्रैपिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। सो इस दैट्स वाई हम लोगों को बहुत केयरफुल रहना चाहिए, ठीक है। अभी हम चार्ट के ऊपर देखेंगे तो बहुत दिन से बाइंग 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 चल रहा था, ठीक है, बाइंग बाइंग चल रहा था, अभी तीन दिन से रुका हुआ है। सो सपोर्ट लेवल हम लोगों को पता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का तो एक राउंड राउंड सपोर्ट रहेगा ही, and twenty four thousand nine hundred eighty eight का सिक्सटी सिक्स का भी इसके पास सपोर्ट रहने वाला है। एंड रजिस्ट अगर ये सपोर्ट लेवल को तोड़ देता है देन फिर हम डाउन साइड में इसके लिए सोचेंगे, सपोर्ट को नहीं तोड़ा तो हम इसमें डाउन साइड के लिए तब तक फिर नहीं सोचेंगे। रेजिस्टेंस लेवल आएगा twenty five thousand three hundred thirty three का रेजिस्टेंस लेवल इसके लिए आने वाला है। आज का हाई भी इसके लिए रेजिस्टेंस रहेगा टू सेवेंटी सेवन का, टू सेवेंटी सेवन को निकाल दिया तो सिंपल टारगेट रहेगा थ्री थर्टी थ्री का, थ्री थर्टी थ्री के ऊपर फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमें एक्सपेक्टेड रहेगा, ठीक है। एंड uh, ये कल का जो कल का जो फोर्थ सितंबर का डे है उसका जो सपोर्ट है, आई थिंक वो उसी सपोर्ट के पास आने की कोशिश कर रहा है ना, वहाँ से ही सपोर्ट बनाने की ये ट्राई में भी कर सकता है। अभी ओपनिंग मैटर करेगा कि ओपनिंग किस लेवल पे होता है, कितना बड़ा गैप अप होता है, कितना बड़ा गैप डाउन होता है, वो हम लोगों को बत, अभी वो तो डाउ जोन्स के हिसाब से हमारा ओपनिंग हो रहा था, ठीक है। अभी देखते हैं फिर उसके बाद अपना मार्केट अपने स्ट्रक्चर को फॉलो करता है, ओपनिंग ग्लोबल मार्केट के हिसाब से हो जाता है एंड उसके बाद उसको जो करना है उस तरीके से वो चलने लग जाता है, ठीक है।
सो, अभी Nifty बैंक का भी देखेंगे तो ये वाले दिन शॉर्ट कवरिंग किया तीन सितंबर को, तीन सितंबर को शॉर्ट कवरिंग किया, चार को साइडवेज गया, आज पाँच को भी साइडवेज गया, मतलब दोनों दिन सेम स्ट्रक्चर बनाया Nifty बैंक ने, same structure. Opening gap up खुला, थोड़ा सा नीचे आया, ओपनिंग गैप अप खुला, थोड़ा सा नीचे आया, दिन भर उसी के अंदर साइडवेज, दिन भर उसी के अंदर साइडवेज रह के इसने क्लोजिंग कर दिया। मतलब दो दिन सेम पैटर्न बनाया। अभी कल ऐसा पैटर्न अगर वापस बनता है, अगेन गैप अप खुलता है इस प्राइस के ऊपर, यानी कि अगर 51,700 के आसपास खुला, यहाँ पे अगर खुला, अगेन नीचे आया, यहाँ पे अगर वापस साइडवेज लग गया तो फिर समझ लेंगे कि सेम डे सेम पैटर्न ऐसा करके मोमेंटम आने के लिए हम लोगों को ये चैन को ब्रेक करना पड़ेगा। ये जो अभी तो पैटर्न बन रहा है ना, इसको हम लोगों को ब्रेक करना पड़ेगा, नहीं तो इस पैटर्न के अंदर अगर खुला 700 के आसपास एंड यहाँ पे आके अगर साइडवेज हो गया तो फिर वो हम लोगों को नहीं चलेगा, ठीक है। सो देखते हैं इसके ऊपर इसको रहना चाहिए। एंड ये जो ना, ये वाला जो एरिया ब्रेकआउट किया था ना, उसी के अंदर हमने रेंज में बना दिया। सो वो एरिया हमारे लिए अगेन क्या करने वाला है, मैटर करने वाला है, यानी कि 51,555 के ऊपर हम लोगों को ब्रेकआउट चाहिए। अगर 51,555 के ऊपर हम ब्रेकआउट करते, इस रेंज के अगर हम बाहर निकलते तो होप सो कि एक मोमेंटम हम लोगों को अच्छा सा देखने को मिल जाए। ये वाला जो शॉर्ट कवरिंग का मोमेंटम हुआ था, उसके बाद हम सीधा गैप पे गैप डाउन खुल गए थे, तो ये मोमेंटम इतने आसानी से ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। सो ये 555 के ऊपर वो मोमेंटम हम लोगों को इसमें अगेन देखने को मिल सकता है। सेलिंग के लिए अगर सोचना है तो सेलिंग के लिए फिर हम लोगों को डायरेक्टली सपोर्ट टूटने का इंतजार करना पड़ेगा। 51,266 तक ये बाय ऑन डीप है, जब तक ये 51,266 के ऊपर रहेगा ये बाय ऑन डीप रहेगा। हाँ, इनकेस अगर हम 51,255 का सपोर्ट तोड़ देते तो फिर हम सेलिंग के लिए सोच सकते हैं, बिकॉज बहुत दिन हो गए, पाँच छः दिन हो गए कि हम सेम लेवल का सपोर्ट बना रहे हैं 51,255 का, इसमें हम सपोर्ट बना रहे हैं। 51,255 से आप, आप लोगों को याद ही होगा 311 का लेवल है ना, सपोर्ट लेवल है ना। सो बस जब तक इन सपोर्ट लेवल के ऊपर है तब तक ऊपर है, बस ब्रेकआउट का इंतजार करना है 51,555 के लेवल का। अगर ब्रेकआउट आता है तो फिर वेल एंड गुड, यहाँ पे हम लोगों को मोमेंटम देखने को मिल सकता है। जो मैंने लर्निंग के लिए आपको दो Stocks बोले थे उनका अपडेट करना चाहती हूँ। कल भी मैंने अपडेट किया था उनका। आ, कल मैंने आपको सिंपल चीज़ बोला था कि आज उसमें महिंद्रा हॉलीडेज में एक रेड कैंडल बनी है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर स्टॉक यहाँ पे स्ट्रांग है तो, ठीक है। रेड कैंडल बनी थी, अगेन आज इसमें गुड ग्रीन कैंडल बन गई। इसका 438 के पास एक रेजिस्टेंस है, 438 को क्रॉस करने के बाद ऐसा नहीं है कि एकदम बूम करके भाग जाएगा, भाग भी जाए उसमें मुझे डाउट नहीं, मुझे नहीं पता उसके बारे में, बस मैं आपको एक अलर्ट कर रही कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है 438 के बारे में। यहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या हो सकता है मैं वो बताऊंगी आपको, ऐसा ही होगा no, it is not necessary, ठीक है। 438 का रेजिस्टेंस है, मे बी ये निकालने के बाद ये 462 के टारगेट के लिए चला भी जाए, नहीं तो फिर यहाँ से ये थोड़ा ऊपर जाएगा, प्राइस रेजिस्टेंस लेगी, अगेन डीप लेगी, अगेन नीचे आएगा, फिर अगेन सपोर्ट बनाएगा, ये इसका चलता रहता है काम, ठीक है। बस कंडीशन क्या होती है कि लेवल को तोड़े ना, ठीक है, ये इसका कंडीशन रहता है।
एंड uh, दूसरा जो है अपोलो टायर, ये भी मैंने आपको लर्निंग पर्पज़ के लिए शेयर किया है कि आप इसमें इसमें लर्न करो किस तरह से price action वर्क करता है, किस तरह से बनता है। अभी इसमें भी डब्ल्यू पैटर्न वगैरह दिख रहा है, हम उसकी नेक लाइन के पास खड़े हैं, नेक लाइन के पास रेड कैंडल बनाई है, जैसे महिंद्रा हॉलीडे में कल थी वैसे इसमें आज है, ठीक है। अभी कल इसमें क्या होना चाहिए कि अपना हाई जो है ना वो हाई ब्रेक करना चाहिए। अगर हाई ब्रेक करता है तो 532 का इसमें एक्सपेक्टेशन रहेगा, 532 तक ये जाना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है, कैंडल यहाँ ऊपर थोड़ा जाके रिवर्सल लेती है तो ये भी फिर टाइम पास करेगा थोड़ा सा नेक लाइन का रेजिस्टेंस लेवल के पास में, एंड then फिर किसी दिन इसका ब्रेकआउट आ सकता है। Then 532, 544 ये इसके लिए हम लोगों को एक्सपेक्टेड रह सकते हैं, ठीक है। ये रहा इसका update and all things are only for learning purpose, we are not Sebi registered. So ये बात आपको माइंड में रखनी है, खुद का एनालिसिस करना कभी भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी करना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, जय हिंद, राधे राधे।